Hello friends, welcome to Safalta Mantra. दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पिछली वीडियो में बता दिया गया था कि 2024 में इलेक्शन आने वाले हैं और इलेक्शन से पहले बहुत ही बड़ी-बड़ी वैकेंसीज देखने को मिल सकती हैं, जिसमें आपके सामने एक बहुत बड़ी खुशखबरी, एक बहुत बड़ी वैकेंसी आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, उत्तर प्रदेश पुलिस में एक बार फिर से एक बहुत बड़ी वैकेंसी निकाली है और ये 60,000 पदों पर एक वैकेंसी निकाली गई है। इसका पूरा नोटिफिकेशन आज जारी कर दिया गया है। पिछले दिनों इसको लेकर एक खबर आई थी कि फरवरी में ग्यारह फरवरी को इसका एग्जाम हो सकता है, जो कि काफ़ी लोग कह रहे थे अभी कोई नोटिफिकेशन नहीं, एग्जाम डेट वगैरह आ चुकी है, तो उसका नोटिफिकेशन आज जारी कर दिया गया। पदों की संख्या, पदों का विवरण, कौन-कौन Apply कर सकता है, क्या प्रोसेस रहेगी, क्या आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है और क्या आपका Age का क्राइटेरिया है, वो सब कुछ बता दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं आपके सामने उत्तर प्रदेश सरकार की ओर से उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड की तरफ से एक ये आरक्षी नागरिक पुलिस के पदों पर सीधी भर्ती 2023 निकाल दी गई, यानी कि आपकी जो कांस्टेबल पद के लिए वैकेंसी आई, सिपाही पद के लिए वैकेंसी आई है, आपके 60,000 टोटल पद हैं। इसके अंतर्गत यहाँ पर आप लोग पूरा विवरण देख सकते हैं। ये सामने आपके ग्रेड पे दिया गया है, जो आरक्षी का ग्रेड पे होता है वो। इसके बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं आरक्षी नागरिक पुलिस के आपके 60,244 पदों पर यह वैकेंसी निकली। यहाँ पर देख सकते हैं अनरिजर्व में आपके 24,000 सीट हैं, ईडब्ल्यूएस में 6000 सीट हैं, आपके ओबीसी में 16,264 सीट हैं, एससी में 12,650 और एसटी में 1204 सीट दी गई हैं। ये आपके सामने पदों का विवरण दिया गया है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं पुरुष, पुरुष और महिला दोनों ही लोग इसके लिए Apply कर सकते हैं। परीक्षा के पूर्व किसी भी समय रिक्तियों की संख्या में परिवर्तन किया जा सकता है, दिया गया है। परिवर्तन का मतलब होता है मेनली पद बढ़ाए ही जाते हैं, पदों को घटाया नहीं जाता है, मोस्टली आपका यही रहता है। इसके बाद आप समय सारणी देख सकते हैं, फॉर्म फिल करने की जो डेट रखी गई है वो आपका 27 बार है। 27 दिसंबर से फॉर्म फिल किए जाएंगे और लास्ट डेट जो रखी गई वो आपकी 16 तक आपकी फीस जमा होगी और जो कंप्लीट फॉर्म होगा वो आपका 18 जनवरी तक फॉर्म कंप्लीट कर दिया जाएगा। इस भर्ती प्रक्रिया में 400 रुपये शुल्क निर्धारित किया गया है। यहाँ पर ऐसा कोई विवरण नहीं मिलता जो कि अलग-अलग कैटेगरी के लिए अलग-अलग होगा। वो आप फॉर्म जब फिल करेंगे, फी पेमेंट करेंगे, वहाँ आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद सभी लोग इसके लिए Apply कर सकते हैं। यूपी के अलावा आप लोग भारत के नागरिक, यहाँ पर साफ-साफ दिया गया, यानी कि सभी लोग इसके लिए Apply कर सकते हैं। ऑल इंडिया के लिए वैकेंसी यहाँ पर निकाली गई है। आगे हम लोग बढ़ते हैं शैक्षिक अर्हता पर।
यानी कि आपका एजुकेशनल क्राइटेरिया जो रखा गया है वो आप लोग देख सकते हैं। आवेदन करते समय अभ्यर्थी को अपेक्षित शैक्षिक योग्यता जो धारित करनी चाहिए वो आपकी दी गई, उसकी अंक तालिका प्रमाण पत्र उसके पास उपलब्ध होने चाहिए। इसके साथ ही साथ जो आपकी क्राइटेरिया रखा गया है यहाँ पर आप लोग आगे देख सकते हैं, सीधे दिया गया है। आवेदन पर आवेदन पत्र में प्रदर्शित शैक्षिक अर्हता की यथार्थता, शुद्धता एवं समकक्षता को सिद्ध करने के लिए आपको जो बोर्ड बैठाला जाएगा वहाँ वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद ही देखा जाएगा आप क्या सही ला रहे हैं क्या गलत ला रहे हैं। इसके बाद आप लोग आगे बढ़ते हैं तो आयु सीमा पर आ जाते हैं। जो आपका एज क्राइटेरिया है पुरुषों के लिए रखा गया 18 साल से लेकर के 22 साल तक, यानी कि यदि आपकी एज 2 जुलाई 2001 से बाद और 1 जुलाई 2005 के बीच में होती है तो आप इस वैकेंसी के लिए Apply कर सकते हैं। पुरुषों के लिए 2 जुलाई 2001 से 1 जुलाई 2005 तक आप लोग अगर हैं तो Apply कर सकते हैं। वहीं महिलाओं को इसमें थोड़ी छूट मिल जाती है और वो 18 वर्ष से लेकर के 25 वर्ष की उम्र के अंतर्गत आती हैं तो इसके लिए Apply कर सकते हैं। यानी कि 2 जुलाई 1998 से लेकर के 1 जुलाई 2005 तक के कैंडिडेट इसके लिए Apply कर सकते हैं। ये उन लोगों के लिए छूट रखी गई है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। परंतु अन्य पिछड़ा वर्ग, अनुसूचित जाति, जनजातियों व ऐसी अन्य श्रेणियों के लिए अधिकतम आयु सीमा में छूट जो दी जाती है वो उनको छूट दी जाएगी। ये पूरा आप लोगों के सामने नोटिफिकेशन आ चुका है। बाकी जो भी आप लोगों को प्रॉब्लम है, जो भी आपको अपडेट होगी वो देते रहेंगे। जो इसका एग्ज़ाम पैटर्न होगा, जो तैयारी होगी वो आपको कराई जाएगी। बहुत ही जल्द शिक्षक भर्ती भी यहाँ पर देखने को मिल सकती है, उसकी भी जो भी अपडेट होगी आपको देते रहेंगे। जुड़े रहिए, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए thank you दोस्तों, गुड बाय, टेक केयर।